bhagalpur में 4 कोरोना पॉजिटिव मरीज की पुष्टि होने के बाद जहां जिले भर में लोगों के बीच दहशत का माहौल है, वहीं JLNMCH के एक चिकित्सक को कोविड-19 की पुष्टि होने के बाद पूरा अस्पताल प्रबंधन और स्वास्थ्यकर्मी जांच के घेरे में आ गए हैं। पूरे देश में जहां कोरोना संक्रमितों की संख्या में लगातार तेजी से वृद्धि हो रही है, वहीं बिहार में कोरोना पॉजिटिव केस की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है, जिससे सरकार के साथ जिला प्रशासन एवं अस्पताल प्रबंधन की सरगर्मियां तेज हो गई है। हालांकि bhagalpur के मायागंज अस्पताल में bhagalpur के 4 एवं अमरपुर के 1 कोरोना पॉजिटिव मरीज भर्ती हैं, जबकि गुरुवार को संक्रमित डॉक्टर एवं अन्य कोरोना पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आने वालों की जांच शुरू हो गई है।
बिहार में भी लगातार कोरोना वायरस का कहर तेज़ी से बढ़ता जा रहा है और पिछले 3 दिनों में ये कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। और इसमें हम आपको बता दें कि हम bhagalpur में भी 4 कोरोना के पॉजिटिव केस पाए गए हैं, जिसमें से एक bhagalpur के मायागंज के अस्पताल में कार्यरत एक चिकित्सक भी हैं जो इस कोरोना से संक्रमित हो गए हैं। और इसके बाद से स्वास्थ्य विभाग और पूरे अस्पताल प्रबंधन में दहशत का माहौल है। और आज उनके संपर्क में आए हुए जो जितने भी डॉक्टर हैं या जहां जहां भी उन्होंने अपनी सेवा दी थी, वो उन सभी जगहों पर लगातार जांच कराई जा रही है, जिससे कि किसी भी तरीके का कोई अगर संदेह अगर आता है या किसी तरह कोई लक्षण मिलता है कोरोना पॉजिटिव से, तो उसको नियंत्रित किया जा सके, उसको क्वारंटाइन उसको किया जा सके। और सबसे हालांकि bhagalpur के जो 4 केस हैं उसमें से एक मिर्जान सिकंदरपुर के हैं और एक सनहोला और एक बीहपुर के मरीज हैं। तो उसमें हालांकि इसके साथ ही आसपास में बांका जिले के अमरपुर से भी एक मरीज हैं। तो कुल 5 केस यहाँ पर bhagalpur के मायागंज में फ़िलहाल अभी भर्ती हैं जो कोरोना पॉजिटिव संक्रमित हैं। और कल शाम तक हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था, लेकिन शाम में जब वहाँ से रिपोर्ट आई, सैंपल का जब रिपोर्ट आया तो उसके बाद यहाँ 5 मरीजों की पुष्टि हुई। इसके बाद से जिला प्रशासन भी काफ़ी सक्रिय हुआ और लगातार हाई लेवल की मीटिंग चलती रही। और जो भी कोरोना पॉजिटिव से जो ग्रसित जहाँ के भी लोग हैं उन सभी क्षेत्रों को लगातार सील करने का काम किया गया जिला प्रशासन की ओर से, कंटेनमेंट जोन उसे घोषित करके। और जहाँ जिस एरिया को सील किया गया है वहाँ पर पूरी तरीके से कामकाज बिल्कुल सारा आवागमन बंद कर दिया गया है। और अब देखना होगा bhagalpur के मायागंज में जो डॉक्टर जो एक पीड़ित हुए हैं उसके कारण और कितने लोग इसकी चपेट में आती हैं, यह तो जांच रिपोर्ट के बाद ही आएगा। फिलहाल हॉस्टल, पीजी या जहां जहां वो डॉक्टर के द्वारा काम किया गया है, वो इमरजेंसी में सेवा दे रहे थे, तो ऐसे में जहां डॉक्टर आशंका में ग्रसित हैं उनके साथ काम करने वाले, वहीं जिस मरीजों की उन्होंने इलाज किया है वो भी जांच के दायरे में आ सकते हैं। और इसको लेकर जिला प्रशासन और अस्पताल प्रशासन लगातार एहतियात बरत रहा है और इसको लेकर लगातार सक्रिय है। कैमरा पर्सन सुमित कुमार के साथ रविशंकर सिन्हा, SILK TV bhagalpur.
Bhagalpur जिले के 4 इलाके में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद हड़कंप मच गया है। वहीं रिपोर्ट आते ही प्रशासनिक महकमा सक्रिय हो गया। बुधवार की रात से ही मरीज के घर से 3 किलोमीटर के दायरे को कंटेनमेंट जोन चिन्हित करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। इधर सिकंदरपुर को हॉटस्पॉट मानते हुए पूरी तरह सील कर दिया गया है। साथ ही काफी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती कर दी गई है। डीएम प्रणब कुमार के निर्देश पर कंटेनमेंट जोन के सारे संस्थान और प्रतिष्ठान को बंद कर दिया गया है, जिसका जायजा लिया हमारे संवाददाता सैयद इनामुद्दीन ने।
bhagalpur में खतरे की घंटी बज चुकी है और यहाँ 4 कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। इसको लेकर के जिला प्रशासन की ओर से, पुलिस प्रशासन की ओर से सख्ती तेज कर दी गई है। आप देख सकते हैं सिकंदरपुर इलाके के 3 किलोमीटर के दायरे को पूरी तरह सील कर दिया गया है और जगह जगह पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति की गई है। जिलाधिकारी प्रणब कुमार और एसएसपी आशीष भारती ने देर रात बैठक की। बैठक के बाद जो इलाके में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले थे उनके उस इलाके में गश्ती तेज कर दी गई और माइकिंग की गई, घरों से लोगों से घरों में रहने की अपील की गई जिला प्रशासन की ओर से, पुलिस प्रशासन की ओर से। और सबसे बड़ी बात यह है कि खुद मायागंज अस्पताल के एक चिकित्सक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं और उस चिकित्सक के संपर्क में जितने भी चिकित्सक आए हैं अभी उनका टेस्ट हो रहा है, जांच चल रही है। अब कहना यह अंदाज़ा लगा पाना बड़ा मुश्किल है कि कितने लोगों से उस चिकित्सक के कारण या जो लोग यहाँ पर जो bhagalpur में जो पॉजिटिव मरीज मिले उसके संपर्क में कितने लोग आए। हालांकि स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन इसकी हिस्ट्री पता कर रहा है कि कितने कितने लोग उसके संपर्क में आए थे और उन सभी को क्वारंटाइन किया जा रहा है। और 3 किलोमीटर के इलाके में जो सिकंदरपुर का यह इलाका है, 3 किलोमीटर के इलाके को पूरी तरह सील कर दिया गया है। यह भी देखना सबसे बड़ी बात होगी कि किस तरीके से जिला प्रशासन कोरोना वायरस के संक्रमण को bhagalpur में रोकने में सफल होता है। हालांकि जिलाधिकारी प्रणब कुमार और एसएसपी आशीष भारती के द्वारा जो इलाका है जहां भी कोरोना पॉजिटिव के मरीज मिले हैं उसमें सख्ती तेज कर दी गई है और जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग और पुलिस प्रशासन की टीम लगातार काम कर रही है। हम एक बार फिर आपसे अपील करते हैं, SILK TV आपसे अपील करती है कि अनावश्यक घरों से बाहर ना निकलें और शहर को सुरक्षित रखें, घर में रहें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, SILK TV, bhagalpur.
bhagalpur में पाए गए 4 कोरोना पॉजिटिव मरीज में एक केस नवगछिया बीहपुर के हरियो पंचायत का है। इसको लेकर गुरुवार को नवगछिया एसडीओ मुकेश कुमार एवं एसडीपीओ परवेंद्र भारती दलबल के साथ हरियो पंचायत पहुंचे। एसडीओ एवं एसडीपीओ ने गांव एवं आसपास के सील किए गए क्षेत्रों का निरीक्षण किया। गौरतलब हो कि बीहपुर के हरियो पंचायत की एक 19 वर्षीय महिला कोरोना संक्रमित पाई गई है और रिपोर्ट की पुष्टि होते ही जिलाधिकारी के निर्देश पर मरीज के घर एवं उसके आसपास के 3 किलोमीटर के क्षेत्र को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। इसको लेकर एसडीओ मुकेश कुमार ने कहा कि हरियो के 3 किलोमीटर के क्षेत्र को पूरी तरह से सील कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि हरियो महेशपुर में आवागमन पर पूरी तरह से रोक है और सील किए गए क्षेत्रों में दुकान खोलने, भीड़ लगाने या किसी प्रकार से कानून का उल्लंघन करने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
जहां जहां आवश्यकता है हम लोग पुलिस फोर्स और मजिस्ट्रेट का डिप्लॉयमेंट करने जा रहे हैं, जो लोगों के आवागमन को रोकेंगे। अगर कोई भी लोग नहीं मानते हैं तो उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
bhagalpur में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद नगर विधायक अजीत शर्मा की चिंता बढ़ गई है। गुरुवार को अजीत शर्मा ने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की अपील की, साथ ही कहा कि भूखे और असहाय लोगों की मदद के लिए सभी संपन्न लोगों को आगे आना चाहिए। नगर विधायक अजीत शर्मा ने बिहार सरकार से बिना राशन कार्ड वाले परिवारों को भी अनाज के साथ आर्थिक सहायता देने की मांग की है।
आज बड़ा मैं दुखी हूँ। मैं बड़ा गौरवान्वित महसूस करता था कि bhagalpur में एक भी पॉजिटिव केस नहीं निकला, लेकिन रात जो सूचना मिली, एक व्यक्ति सिकंदरपुर जो दक्षिणी क्षेत्र में आता है वहाँ पॉजिटिव पाया गया है। पूरा वो बैरिकेडिंग की जा रही है, सील किया जा रहा है। मैं आपके माध्यम से जनता से एक अपील करना चाहूँगा, चूँकि पॉजिटिव निकला है इसलिए आप बिल्कुल घर में रहें, तभी आप सुरक्षित रह पाएंगे। चूँकि अब वक्त है, चूँकि था नहीं तो इसलिए मैं बहुत चिंतित नहीं था। और मैं सरकार से भी आपके माध्यम से आग्रह करूंगा कि यह 3 दिन की जो जांच आपने शहर में दिया है, गांव में भी 3 दिन में दिया है कि जो लोग भूखे हैं जांच कमेटी जाएगी और उनको राशन दिया जाएगा, आपको रिपोर्ट करेगा पटना। मैं आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी से आग्रह करना चाहूँगा, जांच रेगुलर चलनी चाहिए। जैसे आज मेरे पास 2 दिन का खाना है, तीसरा दिन मेरा खत्म हो जाएगा। आपसे अभी तक लिया नहीं है, लेकिन आप जांच करके जो रिपोर्ट आप पटना चला गया फिर तो उसी को आप मानिएगा। जांच रेगुलर चलना चाहिए और जिनके पास खाना नहीं है उनको देना शुरू कर देना चाहिए। नहीं कि जांच हो के पटना जा रहा है फिर आ रहा है, जांच हो गया अब दोबारा नहीं होगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। ये जांच जब तक लॉकडाउन है लगातार चलना चाहिए और हर गरीब को खाना किसी भी कीमत पर राशन मिलना चाहिए। संगठन यहाँ पे बहुत सारे लोग, शहर के लोग बांट रहे हैं, खाना दे रहे हैं, हमारी धर्मपत्नी भी दे रही है। लेकिन मैं आग्रह करूंगा जो लोग सक्षम हैं, समर्थवान हैं, वो अपने अगल बगल जो गरीब लोग भूखे रह रहे हैं उनको और भी अधिक देने का काम कीजिए ताकि वो लोग भूखे नहीं रहें।
बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के कुलपति डॉक्टर अजय कुमार सिंह को राजभवन ने तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय का प्रभारी कुलपति बनाया है। इसके पूर्व TMBU के 62वें प्रभारी कुलपति प्रोफेसर अवध किशोर राय थे। वहीं गुरुवार को BAU के कुलपति डॉक्टर अजय कुमार सिंह ने 63वें कुलपति के रूप में पदभार ग्रहण कर लिया। पदभार संभालते ही TMBU के प्रति कुलपति professor Ramyatan Prasad, registrar colonel Arun Kumar Singh और अन्य अधिकारियों ने कुलपति का बुके देकर स्वागत किया। हालांकि इस दौरान विश्वविद्यालय के अधिकारियों ने सोशल डिस्टेंसिंग का जरा भी ध्यान नहीं रखा और एक दूसरे से नजदीकी बनाकर बैठे रहे। वहीं प्रभारी कुलपति डॉक्टर अजय कुमार सिंह ने कहा कि उनकी पहली प्राथमिकता विश्वविद्यालय में शिक्षा और शोध कार्य को बढ़ावा देना है। मौके पर DSW doctor Yogendra Mahato, DO doctor Abhyanand Sahay, FO Vijaymal Prasad, परीक्षा नियंत्रक professor Arun Kumar Singh, FO Padmakant Jha, professor Sanjay Kumar Chaudhary, professor RC Rai, doctor Bhaskar Pathak समेत कई अधिकारी और कर्मी मौजूद थे।
पहले तो मैंने आज ज्वाइन किया महामहिम के निर्देशानुसार, और किसी भी विश्वविद्यालय की पहली प्रायोरिटी होती है, विश्वविद्यालय का मतलब होता है शिक्षण, एंड ऑफ कोर्स अनुसंधान और प्रशिक्षण भी इसके साथ जुड़ा होता है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी हमारी होती है शिक्षण। और हम अभी कोशिश करेंगे कि हम कैसे उसके गुणवत्ता में हम सुधार लाएं, और साथ ही साथ जो अभी कोविड-19 के कारण जो संकट आया हुआ है, इसमें हम लोग का प्रयास होगा, जब हम लोग कभी बैठेंगे हम अपने सारे सीनियर प्रोफेसर्स के साथ, तो उन लोग से हमको जैसा जानकारी मिल रहा है कि यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं और वर्चुअल ऑनलाइन क्लासेस हो रहा है, और हम लोग कोशिश करेंगे कि ऑनलाइन क्लासेस को और किस तरह से हम लोग सुदृढ़ करें जो कोई स्टूडेंट को इस कोविड-19 का as far as education is concern उस पर कोई उनका गलत प्रभाव नहीं पड़े और हमारे स्टूडेंट को न सेशन का कोई लॉस हो, क्योंकि ये भी एक बात है कि हमारे यहाँ सेशन में भी थोड़ा सा जो सेशन कभी कभी लेट हो जा रहा है, जैसा कि जानकारी मिली है, तो सारी चीज़ को ध्यान में रख के हम लोग सारे यहाँ के सीनियर प्रोफेसर्स जितने लोग हैं, हमारे जितने बड़े अधिकारी हैं, उनके साथ बैठ के will just prepare a strategy कि हाउ हम किस तरह से इस प्रॉब्लम को सुलझाएं।
क्या आपको कान, नाक या गले में कोई समस्या है, जैसे कान बहना, सुनने में परेशानी, कान में दर्द, गले की खराश, गले में दर्द, थायराइड, नाक का मांस बढ़ना या एलर्जी इत्यादि है, तो समस्या के निदान हेतु आपके शहर में विश्व स्तरीय अस्पताल एडवांस ENT hospital, जिसमें अति आधुनिक उपकरणों द्वारा उपचार डॉक्टर HI Farooq की देखरेख में किया जाता है। डिजिटल एक्सरे एवं कंप्लीट ऑडियोलॉजिकल प्रोफाइल की व्यवस्था, साउंड प्रूफ परिवेश में बेरा, ऑटो एकॉस्टिक इमिशन, टेम्पोनोमेट्री जांच की जाती है। और हाँ, एक दिन के बच्चे की भी सुनाई का आकलन किया जा सकता है। बिना तार वाली कान के अंदर लगने वाली सूक्ष्म देसी विदेशी सुनाई की मशीन भी उपलब्ध है। विदेशी मशीनों से सुसज्जित ऑपरेशन थिएटर तथा पेशेंट के रहने के लिए AC non AC general ward उपलब्ध है। चंपा नाला पुल के निकट, चंपानगर, bhagalpur.
Banka के सुइया भेलवा मुख्य मार्ग पर बड़ुआ नदी पुल के समीप बुधवार की देर रात अज्ञात अपराधियों ने चौकीदार लखन यादव के 25 वर्षीय पुत्र घनश्याम यादव की गोली मारकर हत्या कर दी। घटना की सूचना मिलते ही सुइया थाना अध्यक्ष देवेंद्र कुमार राय दलबल के साथ मौके पर पहुंचे और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए बांका भेज दिया। परिजनों ने बताया कि घनश्याम बुधवार की देर शाम बाइक लेकर घर से निकला था, लेकिन देर रात तक वह वापस नहीं लौटा। शुक्रवार की सुबह बड़वा पुल के समीप ग्रामीणों ने शव को देखा और परिजनों को इसकी सूचना दी। फिलहाल पुलिस 4 लोगों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। बांका बेलहर पुलिस ने अपराध की योजना बनाते 6 अंतर्राज्यीय अपराधी को हथियार के साथ दबोच लिया है। दरअसल बांका एसपी अरविंद गुप्ता को सभी अपराधियों के एकजुट होने की गुप्त सूचना मिली थी, जिसके बाद एसपी के निर्देश पर बेलहर थानाध्यक्ष विनोद कुमार ने साहेबगंज बांका मुख्य मार्ग तिलवरिया गांव के समीप छापेमारी कर 6 अपराधी को गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए अपराधी के पास से पुलिस ने देसी कट्टा और गोली बरामद किया है। बेलहर डीएसपी MK आनंद ने बताया कि गिरफ्तार अपराधियों से गहन पूछताछ की जा रही है। लॉकडाउन को लेकर bhagalpur नाथनगर के सुभाष चौक पर समाज सेवी सह जीप अध्यक्ष प्रतिनिधि विजय यादव के नेतृत्व में समाचार पत्र वितरकों के बीच राशन सामग्री का वितरण किया गया। इस दौरान 45 समाचार पत्र वितरकों को खाद्य सामग्री दिया गया। समाचार पत्र संघ के अध्यक्ष गौतम ठाकुर एवं संचालक कन्हैया कुमार ने लॉकडाउन में जरूरतमंदों की सेवा करने के लिए विजय यादव के प्रति आभार व्यक्त किया। इसके अलावा कई जगहों पर महादलित समुदाय के बीच राहत सामग्री बांटी गई। वहीं वितरण के दौरान जिला परिषद उपाध्यक्ष आरती कुमारी, नाथनगर सीओ राजेश कुमार एवं ललमटिया थानाध्यक्ष ओम प्रकाश मौजूद थे।
Pirpainti chamber of commerce Barahat के नेतृत्व में गुरुवार को संथाली परिवार के लोगों को भोजन कराया गया। पीरपैंती के महेश राम पंचायत बल्ली टीकर में जरूरतमंदों एवं बच्चों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कराते हुए भोजन कराया गया। संस्था के अध्यक्ष परमानंद केजरीवाल, उपाध्यक्ष संजीव गुप्ता समेत कई सदस्यों ने लोगों को भोजन कराया। इस दौरान चैम्बर के अध्यक्ष परमानंद केजरीवाल ने कहा कि संथाली समाज के लोगों की समस्या को देखते हुए चैम्बर ने अपने सामाजिक दायित्व का निर्वहन किया है। उन्होंने कहा कि सिद्धू कानू चौक बॉर्डर एरिया में सेवा देने वाले सुरक्षाकर्मियों के लिए भी भोजन एवं सैनिटाइजर की व्यवस्था की गई है। इस मौके पर बीडीओ रज्जन लाल निगम, अंचलाधिकारी प्रमुख रश्मि कुमारी समेत चैम्बर के सदस्य मौजूद थे।
हम लोग का जो लक्ष्य है हर गरीब के घर में खाना पहुंचना, और हम लोग इसके लिए चैम्बर ऑफ कॉमर्स के परमानंद जी केजरीवाल का सपोर्ट ले रहे हैं। और हम लोग का लक्ष्य है कि जब तक गरीब भूखे रहेंगे तब तक हम लोग सेवा देते रहेंगे। ये लक्ष्य पूरा करना है।
सुल्तानगंज विधानसभा क्षेत्र को सैनिटाइज कराने के लिए भाजपा प्रदेश कार्य समिति सदस्य सह जिला उपाध्यक्ष पवन मिश्रा ने नगर परिषद को 3 टैंकर उपलब्ध कराया है। गुरुवार को सैनिटाइजेशन कार्य का शुभारंभ प्रखंड मुख्यालय में नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी सुमित्रा नंदन, भाजपा नगर अध्यक्ष नवीन कुमार बन्नी एवं बॉबी मिश्रा ने संयुक्त रूप से फीता काटकर किया। तीनों टैंकर से पूरे सुल्तानगंज क्षेत्र को सैनिटाइज किया जाएगा। पवन मिश्रा ने कहा कि प्रखंड मुख्यालय, अल्पसंख्यक मोहल्ले, सुल्तानगंज थाना, स्टेशन चौक, सुल्तानगंज गंगा घाट समेत विभिन्न जगहों को सैनिटाइज किया जाएगा। इस मौके पर पार्षद विजय विंद, मनोज सिंघानिया समेत कई लोग मौजूद थे। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस और लॉकडाउन के बीच राष्ट्रीय जनता दल के नेता पप्पू यादव पिछले कई दिनों से जरूरतमंद लोगों की सहायता कर रहे हैं। पप्पू यादव की टीम कभी गांव मोहल्ले में जाकर लोगों को राशन मुहैया करा रही है तो कभी राजद नेता खुद असहाय और गरीबों के बीच अनाज एवं नगद राशि बांट रहे हैं। नाथनगर विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी पप्पू यादव ने कहा कि विकट परिस्थितियों में सभी लोगों को एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए। इसी उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए राजद के कार्यकर्ता जरूरतमंद लोगों तक राहत सामग्री पहुंचा रहे हैं। पप्पू यादव ने कहा कि जाति धर्म से ऊपर उठकर वह अंतिम सांस तक लोगों की सहायता करते रहेंगे।
देश में जब से लॉकडाउन लगा हुआ है, हमारा भावी मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी के नेतृत्व में पूरा bhagalpur में राजद परिवार लगा हुआ है। पप्पू यादव के तमाम युवा एवं राजद कार्यकर्ता पप्पू यादव के देखरेख में bhagalpur का बेटा पप्पू यादव 27 दिन से हमारा युवा राजद के कार्यकर्ता पूरा नाथनगर विधानसभा, आपका नाथनगर हो, सबौर हो, जगदीशपुर हो, तीनों प्रखंड में घर घर में राशन पहुंचाने का काम कर रहा है, पैसा पहुंचाने का काम कर रहा है। और bhagalpur में भी किसी को भूखे नहीं सो, इसके लिए हम सब पहल कर रहे हैं।
कोरोना संक्रमण की जांच को लेकर bhagalpur प्रशासन काफी सजग नजर आ रहा है। गुरुवार को गोराडीह प्रखंड के दर्जनों गांवों में स्वास्थ्य विभाग की रैपिड रिस्पांस टीम ने घर घर जाकर विदेशों से आए लोगों की जानकारी ली। टीम के सदस्यों ने ग्रामीणों से सर्दी, खांसी, बुखार एवं सांस लेने की तकलीफ के बारे में पूछताछ की और कोरोना से संबंधित लक्षण पाए जाने वाले को चिन्हित किया। सुपरवाइजर अफजल हुसैन, ममता कुमारी एवं एएनएम रचना कुमारी ने घूम घूम कर स्क्रीनिंग की। रचना कुमारी ने कहा कि 1 मार्च के बाद बाहर से आए लोगों की स्क्रीनिंग की जा रही है और इसका मुख्य उद्देश्य कोरोना संक्रमण को बढ़ने से रोकना है।